प्रित्वी, आकाश, जल, अगनी, हवा ये सारे पंच भूतों को भगवान ने सारे प्राणियों को एक समान दिया है और सोच एक महाशक्ती भगवान ने सिर्फ इनसान को दिया वही सोच, प्यार, नफरत और कई सारे विचार और इनसानों का स्वार्थ एहंकार पैदा करता है और उसका अंजाम होता है मौत इनसान एक दूसरे का जानी दुश्मन बन जाता है फिर एक दूसरे को काटने के लिए इनसान जानवर बन जाता है झाल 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 कौन तोड़ा जोर से बोलिये सुनाई नहीं दे रहा है हाँ आप सुनाई दे रहा है चलिए बोलिये क्या मर्डर हुआ है सर झाल झाल सर यहां पर एक जिन्दा है सर साइसरे बाद यहां तोश्व खख़ 수 साइसरे बताया मर्या क्या है कर झार शार थाMusic कर पार भी आए तोष्ड़िए आज तक तेरे उपर कोई कंप्लेन, कोई केस दर्ग नहीं हो और आज तुने इतना बड़ा कांड कर दिया विश्वास नहीं होता इसका मतलब या तो तु बहुत भोला इंसान है या फिर तु बहुत जादा चालाक है इससे पहले कि इस केस के बारे में तुसे बात करो तुझे मेरे बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए हेलो ब्रदर्स और सिस्टर्स आप सब को एडवांस में हैपी दिवाली अक्षरा मेरी बहन है मेरी बहन मतला अब तुम सब की बहन जो यह भूल जाएगा मैं उसे याद दिलाओंगा जैसे इसे याद दिला रहा हूँ चाहे उसने जो भी किया हो लेकिन तुने तुम अनर्थ कर दिया क्या तुम्हारा उस नाम पर राइट्स है राइट्स नहीं प्यार और उसके साथ जिम्मेदारे गुड़ मोणिंग दिदी गुड़ मोणिंग भाई गुड़ मोणिंग दिदी दिदी गुड़ मॉर्णिंग दिदी मुड़ी देखी ना नमस्ते सिस्टर एई दुबॉला सिस्टर बोलाना तो जान से मार दूँगी हाँ नी तो तुझे मैं मेरे चहरे से क्या बहंजी लगती हूँ सॉरी सिस्टर खाना खाता है या घास अट दिदी नमस्ते दिदी नशलंहीं दभी ने इन थी नमस्ते दिदी नमस्ते दी रवरे सिस्टर की मेरे चेहरे पर दीदी लिखकर पैदा किया था क्या हुआ तुम्हारे भाई ने कुछ कहा वो तो मेरा भाई लगता भी नहीं है कॉलिज में जिसको देखो वो सिस्टर सिस्टर बोल रहा है तोच्र कर दिया है मुझे आप बस हस्ती रही है जा रही हुँ कभी तो कोई ऐसा मिलेगा जो भाई से नहीं डरेगा देखना उसके साथ भाग जाओंगी फिर मत कहना मैंने बोला नहीं सुनो तुम्हारे मुझसे ऐसी बाते बिलकुल अची नहीं लगती कुछ दिन पहले सम्मुंदर किनारे एक घटना हुई थी जिसमें एक इंसान की लाश मिली थी पुलिस इस घटना की चान बिन कर रही है यह बिकार के नियुस देखते रहते और मुझ पर पाबंदी लगाते श्याया के आस-पास के लोगों से पुलिस चली जाए तो मगवान जी मेरी एक और हल्प कर दीजिए मेरा भाई कहीं बिजी हो जाए और मैं अकेले हैपी हैपी कॉलेज चली जाओं ओके अब फ्रेमें नहीं हां दो नारियल चड़ाउंगी मेरी एक चापूरी कर दो पीस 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 बाई रजिस्ट्रेशन करने से मना कर रहा है कौन सी जगे शूपूरा में ना वहां के लोग है सार अच्छा भो ठीक है बहन को छोड़कर आता है बाई वो थोड़ा अर्जेंट है ठीक है अक्षरा हां मुझे कुछ काम है मैं तुम्हारे साथ नहीं जा रहा हूं समझ कर कॉल देज जाना ओके भाया मा तुम्हारी बेटी आज फाइनली स्वतंत्र हो गई पॉल फ्रीडम आपको पता है मा मैं जो मांग रही हूं वो सब हो रहा है अच्छा तो जरूर आज कुछ होने वाला है देखो वहाँ क्या मा पी ना इतनी मुष्णल से आज एक चांस मिला था भाई का मन बदल जाए उससे पहले मैं यहां से गायब हो जाती हूँ थैंक यू कृष्णा थैंक यू सो मच रोज ऐसे ही मेरी इच्छा पूरी करते ना मैं रोज तो नारियल चड़ाऊंगी ओके ठीक है ना मा क्या हुआ इसलिए मैं तो में अकेला नहीं छोड़ता जब भी छोड़ता कुछ करबड़ो जाती है गुना भाई प्रोग्राम कैंसल कर दो ठीक है भाई प्रोग्राम कर दो प्रोग्राम कर दो राई बाइ भाय भाया इत बाइ कॉलेज नबाप आगया कि इसके लिए साही मर्द यहीं है कि पीछे चलो पीछे आओ जिजा जी आओ आई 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 चलिए जिजा जी तुम लोग मुझे जिजा जी क्यों बोल रहे हो आखरे प्रॉबलम क्या है तुम्हारी यहां पर हमारी एक बहन है उसके साथ रिष्टा जोड़ना है इसके सब्सक्राइब हो गया क्या है कर दो जटका लगा ना मैं तो बता रही थी कि वहां लिखा है सब के प्यारे जी-जाजी हाई आम अक्षिरा चला है अरे हलो लगता है बहुत आटिट्यूड है तुम्हारे अंदर हां ऐसा क्या खाते हो बताव तो एक तम पाफेक्ट हो तु ओए सुधीर यह सर सुजीत के बारे में मालूम करना है उसके जी-जा को बुलाओ ओके सर एक दिन सुजीत जखम के साथ घर आया सर पूझने पर पता चला कि अक्षरा उससे प्यार करती है ऐसे फॉलो क्यों कर रही हूँ? सबके जी-जा-जी पर लाइन मार रही हूँ क्या कहा? सबके जी-जा-जी पर लाइन मार रही हूँ चला हट हलो? अभी तुम बस मेरे प्यार को फील करो थोड़े दिन बाद तुम्हें भी मुझसे प्यार हो जाएगा तुमचे जी-जा-जी नी जिगिना, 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 जिगिन सु जी अच रा को सबसाथ सबसाथ को तो यह जी जा जी बहुत जल्दी जा रहे हो थोड़ा समभलकर कहीं शर्ट फटता जाए तब से ऐसे मुझे घूर रही हो तो क्यों नजर लग गई क्या जानू नजर उतारती हूं इसकी नजर उसकी नजर कॉलेज में सभी की नजर थू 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 दो मिनट चुप नहीं रह सकती जब देको बखवास करती रहती हो लगता है तुम्हारी माने बहुत केसर खाके तुम्हें पैदा किया तभी इतने गोरे चिट्टे पैदा हुए हो इसलिए मैं तुम्हें पटा रही हूं तिमाग खराब है क्या पास आके किस करके देखो बता जल जाएगा यह तो तुम्हारी मेंटर है ओई सुनो इस पूरे कॉलेज में सिर्फ तुम्ही एक जीजा जी हो और पूरे कॉलेज में सिर्फ मैं ही एक दीदी हूँ तो रिष्टा जोड़ सकते हो ना एक बख्वास बंद कर बिना सेंस की बाते मत करो क्या सेंस यार अक्षा तुझे पूरा लाइंद दे रही है वो डीप में गुच गई है सही है भाई यह दब पती जैसा फिल दे रही है तू बोल दे रजिस्ट्रेशन के लिए तयार हो जाएगी हाँ यार जितना दूर जाता उतनी मेरे पास आ जाती है वो लड़की समझने की कोशिश ही नहीं कर रही है लगता है अब उसे एक दोस्त की तरह मुझे समझाना ले अरे उमीद नहीं डर डर अब एक तेरी कोई बहन होती तो तो इसको प्रोटेट्ट करता कि नहीं करता करता हुआ कंपरी चाहिए क्या छोड़ देंगे हम जैसा बोलते हैं वैसा करो सच में छोड़ देंगे प्लीज सामने से हर्चा हटो कहाना प्लीज जाने दो तुम यहां पर तुम कैंपस में नहीं दिखे तो मैं क्या बहत है लवर तो यह हीरोगिरी दिखाएगा देख यार मैं जगडा यह मेरी दोस्त है तो क्या कर लेगा मुझे छेडा तो इससे गुसा होया मतलब मुझे पसंद तो करता है मैं तिखाई नहीं दिया तो जहां मन करेगा वहां पहुच जाओगी ठीक है आज के बाद हम दोनों फ्रेंड्स है फ्रेंड्स चलो श्रुवाद तो हो रही है फिलाल यहीं सही क्लोस फ्रेंड्स फुल क्लोस फ्रेंड्स थैंक्स ओके अब तो खुश हो ना हां सुझीद एक मिनिट हां ओके तुम्हारी वज़े से सुझीद मेरे साथ कॉले जा रहा है सिस्टर पार्टी कर लो सुझीद पर हाथ उठाएगा तो बापरे नालायक थैंक्स पोलने गई थी अब हम चलें अक्षरा एक्चुली मैं तुम्हारे साथ एक कॉफी शेयर करना चाहता हूं थैंक्या सुझीद अरे पापरे कॉफी बोल रहा है कॉफी मतलब स्ट्रॉंग कॉफी हां अरे कहीं ये कुछ और तो नहीं समझ बैठी कॉफी शेयरिंग का मतलब कुछ और तो नहीं है तुम ऐसा क्या सोच रही हो एक्चुली मैंने पर्सों यूट्यूब पर एक वीडियो देखा था अम कॉफी पीने से दूसरी तुम्हारे दूसरी दुनिया में चले जाते हैं् हृण है कि अचte बहुत सारी टाइप की कॉफी होती है डाक कॉफी चौकलेट कॉफी कुफी क्रीम कॉफी इंगल कॉफी सिंगल शॉट कॉफी भूर तुम्हें कौन सी टाइप की कॉफी चाहिए बलो अभी अभी हम क्लोस फ्रेंस बने है ना तो मुझे कोल कॉफी ही चाहिए थपड़ पड़ेगा तो अकल ठिकाने आ जाएगी तुम्हारी उफ ये लड़की भी बहुत बिगड़ गई हो तुम ये सब कुछ इस फोन की वज़े से पता नहीं क्या-क्या दिखती रहती हो एक बात समझ लो आज से जो कर बोलना पड़ेगा अच्छा सुनो तुम्हें रोज एक घंटा योगा करना पड़ेगा ताकि तुम्हारा मन थोड़ा शांद रहे मैं तो बच्पन से योगा कर रही हूं भाईया ने यह आदत डलवाई ओ वेरी गुड ये तो अच्छी बात है इसके साथ साथ तुम्हे रोज मंदिर जाना होगा इससे दिमाग और दिल दोनों कंट्रोल में होगा अरे सुजीत मेरा तो घर ही एक मंदिर है रोज सुबा पूरे एक घंटा में भाया के साथ बैटकर पुझा करती हूं ठीक है एक काम करो किसी भी लड़की के लिए माई किताब की तरह होती है तु सुजीत तुम मुझे डागते होना तो अच्छा लगता है हाई तुम यहाँ पर कैसे कल तुम ने कॉफी शेयर करने को कहा था ना इसलिए आ गई आज कॉफी शेयर करें अरे तु क्या घर पे आ जाओगी क्या वह यहाँ से पापा देख लेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी यह तो डरता भी है मतलब कॉफी नहीं पियेंगे कॉफी नहीं पियेंगे क्या अरे मैं आता हूँ ना तुम जाओ ओके अरे जाओ ना क्या बात है जीजा जी सुना है हमारी बेन गरते का गई थी अरे बाहर जा भाई देखने कैसे घूम रही है चोप पड़ाई भी ध्यान दे चल जो जाओ यहांसे मैं आ जाओंगी मैं आ रही हूँ अरे यह रड़की भी ना जाओ यहांसे तुम अरे जाओ ना मैं तुमसे बोल रहा हूँ जाओ तुम बाहर के लिए बहुत औचन काम है तुमसे यह जाओ अक्षरा तुम यहां क्या कर रही हो कॉमन सब्जेक देट्स वाया केम कुछ भी डाउट है तो बाहर जाके टेयर करो प्लीज गो आउट ओके मैं यह तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है क्या हूँ क्या हूँ प्लीज जिप्तों लगा लो जानो प्लीज जिप्तों लगा लो जानो सुजीत मेरे पीछे पीछे भाग रहा था इसके साक्षी तुम हो तुम्हारे लिए ये बादल और आसमान दोनों साक्षी है अमावस का चान सिर्फ तुम्हें ढूनता है हवा में भी लकीरे खिच रही है धर्ती और आकाश कभी आपस में मिन नहीं सकते ऐसे चुपचा पस देखते रहोगे क्या इसकी बाद को सच करते होगे क्या तुम जो सोचते वो तुमने बोल लिया अब इस बारिश से बचा कर मुझे लाइट हाउस तक लेकर चलो इस चन्नम में ता तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ने वाली ठीक है ना क्या हुआ आप कुछ बोल के नहीं रहे हार जाने का डर लग रहा है क्या चलो वाव येई वाव आर जी साओ दो एकर जमीन पूरी मेरे दादा जी की है सुर्या गार्डन सिटी और ये एक एकर जमीन समुद्र के नारे आप से जरूरी बात करनी है ठीक है गुना तुम कुछ बोल रहे थे क्या है भाई वह अपनी बेहन किसी के साथ है क्या बाख रहा तुम सच करा भाई उस दिन कॉलेज में जिसने हाठ डाला था आप पर तेरा कॉलर क्यों पकड़ा तुझे समझना चाहिए कोई बात मेरे तक नहीं पोछनी चाहिए दोनों एक दूसरे को भूल जाया ऐसा कुछ कर ठीक है भाई समझ क्या मेरी बात क्यों और समझाओं समझ क्या भाई बात मेरी चाहिए दो भीच्ट नच बात क्यों पात क्यों वह क्यों था क्यों झाल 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 hygiene झाल आखिर यह कर के रहा है तो स्वार वदिर श्Kit उक्ते उड्ल पनाव al, स्वारा वदिर प्राम ताया भ राकरम ताया भ राकरम ताया भ भाकरम हुआ पनाव भाकरम travaille लो जो आह खख खबाखंच अज़खखद़ जो जोज़ जाओंच जो भाल भालो जबाखंच जो जोड़खखख़ खालो हाँ कर दो तक हो जा जघ मैं अ टुट जा हुआ हुआ तक अच lat मझाल जा तकर तक पर हुआ हाँ कर दोड़ हैं जा है तक हुआ एक बात समझ लो प्यार करने उसकी पहन आई थी और मुझे उससे प्यार हो गया है अब हम दोनों को उपर वाला भी अलग नहीं कर सकता पता नहीं उस लड़की ने मेरे अंदर क्या देगा मिलते ही मुझे प्यार प्यार करने लगी जैसे उसके भाई को पता चला तो उसके भाई ने चांद से मारने की धमकी दे थी अगर तुम्हें कोई हेल्प चाहिए तो मुझे बता देना हमारे बीच को जगड़ा नहीं है किसी का भी भाई ऐसे ही रियक्ट करेगा और उसके भाई की एमोशन को मैं घलत नहीं बोल सकता हूँ तुने सुजीत के बारे में जितना बताया उससे तो वो शरीफ लग रहा है लेकिन वो अक्षरा को आवाइट क्यों कर रहा था उसकी वज़े मैं ही हूँ सर मेरी वज़े से सुजीत की फैमिली में डिस्टरबेंस चुरू हो गया था भाया यहीं रोग देजिए सुजीत यह देखना अभी तक देखा नहीं क्या सोच रहा है तू इससे देख कैसा है अच्छा है ना यह चिटफंड के पैसों से लिया है तुम्हारी बहन के लिए तुम दोनों के लिए लेने गई थी लेकिन यह नेकलेस देखने के बाद मेरा मन बदल गया और वैसे भी शादी के बाद वो अपने घर चली जाएगी तुम्हारी आखे इतनी लाल क्यों है कुछ नहीं मा बाहर से आया हूँ ना आखों में दूल चली गई और मैं नेकलेस उसे दिखा कर आती हूं अरे कहां है वो ए सुजित कहा है तुम्हारी दिदी पूरे घर में दिखाई नहीं देरे कहीं चली गई क्या बिना बताया चले गई टाइम के परवा ही नहीं है कितनी लापरवा है ठीक है बार में दिखा दूगी बात है सीमा डिली हमेशा टाइम पर ही जाती है यह सब देखने के बाद सुजीत का प्यार से विश्वा सोटके असार उसे लगा कि प्यार में सिर्फ तकलीफ ही जेडनी पड़ती है इसलिए वो अक्षरा से दूर भागता रहा सुजीत की वजए से मेरे और उसके परिवार की दूरी कम हुई सर एस सुजीत जल्दी से तय हैं अब ही जाना इतना जरूरी है क्या दो दिन और में तकलीफ होती है न जा ना दिदी मैं रेडियो करके आता हूँ चल्दी जा जब देखो तब जिद करती रती है हमारी बात ने सुनती तुम भी न मा कमाल करती हो पापा तो मेरे शकल भी नहीं देखना चाहते क्या बोल रही हो? मुझे देखके बोलो और नहीं तो क्या मा दस दिनों से देख रही हूँ मेरे सामने तो पापा आते भी नहीं है अब क्या बोलोगी तुम? बाप बेटी के बीच मैं ही पीस रही हूँ नहीं नहीं मैं ही पागल हूँ पापा मैं तीरी को ड्रॉप करके आता हूँ ए सुजीत आप बोली ना बच्पन से उसके नाम से कुछ सेविंग किया है और एक फ्लेट लिया है मैंने उसके नाम से ये डॉकुमेंट्स उसको दे देना हेलो हाँ मैं ठीक हूँ तू बता कैसा है, लोग कहते दे कि प्यार अंधा होता है, ये बात अब समझ में आई, जिससे प्यार करते हैं, उसके लिए सब को छोड़कर चले जाना पागलपन होता है, मैंने शादी कर ली, और ये बात ममी बाबा को बताई भी नहीं थी, लेकिन आज मुझे समझ में आ र मुझे पूरा नहीं लगा, वैसे इतना गुस्सा कियों, मुझे ही तो पकड़ा ना, अरे किसी आजनवी को थोड़ी ना पकड़ा, तुम तो मुझे, तुमें क्या काम है मुझे, एक मिठा, अब ठीक है, टेंशन खटम, ऐसा करने से टेंशन खटम हो जाती है, पता है, ये बताने के लिए हम आप आई हो, नहीं नहीं, एक सीरिस बात करनी थी, अच्छा, तुम उस तरफ देखो, मैं बताती हूं, अच्छा, ठीक है, मैं ही बलटती हूं, तुम्हारी नजर में मैं एक नक्चड़ी लड़की हूं है न, बहुत शरार्ती भी हूं, बरबर करती रहती हूं, सरफिरी, मेंटल, आगल, यहीं सोचते हूं न, कोई लड़की किसी लड़के की पीछे भागेगी, तो सभी यही समझेंगे, लेकिन मैं यह करके बहुत खुश हूं, सुजीत, जिस्ट बिकस अफ यू, क्यूं, किस लिए पूछो के तो, आई कान टेल यू, इस उमर में सभी लड़कियों के मन में एक ही फीलिंग होती है, जो वो हर किसी से शेर नहीं कर बाती, लेकिन उसकी के लिए नहीं, हमेशा के लिए, लाइफ लॉंग, अगर यह बात अभी नहीं बताऊंगी तो, कहीं मेरी सांसे ही ना रुक जाए, I love you, सुजीत, लव यह बोलना असान है, लेकिन उसे निभाना मुश्किल, बात में पसीरे छूड़ जाते हैं, समझ में आया, तुम्हारी एक फैमिली है, उस फैमिली का सोसाइटी में एक स्टेटस है, तुम्हारा एक भाई भी है, उन सब ने पता नहीं तुम्हारे लिए क्या-क्या सोचा होगा, प्यार करने से पहले उनके बारे में सोचना चाहिए ना, प्यार में अंधी मत बनो तुम, तुम्हें पहले अपन कर दो कर दो कर ईफ कर दो कर दो ओज कर फब दो आ एफ, दहा हो गुजा हुझ Bash हुग तुम्हीं ने कहा था ना कि धर्टियों राकाश का मिलन नहीं होता यह जो बारिश है उनकी मिलन की वज़ा से हो रही है अब जीऊंगी और मरूंगी तो सिर्फ तुम्हारे साथ विशाखानगर में जो हत्या हुई है पुलिस उसकी तहकिकात बड़े ही जोर शोर से कर रही है यह हत्या जेवी ने क्यों किया है पुलिस डिपार्टमेंट इस बारे में कुछ भी नहीं कह पा रही है आखिर इसकी वज़ा क्या है आए दिन ऐसी घटना है तो होती रहती हैं सर हम लिखते रहते हैं और आपको भी पता है तो इस मामले में पुलिस क्या कहना चाहेगी सर गले में टैग हो और हाथ में माइक हो तो जो दिल में आए वो बोलोगी जो भी पूछना है सीधे पूछो अब और क्या करूं सर आरजी केस के मामले में आपके डिपार्टमेंट ने प्रेस के सामने एक भी एविडिन्स नहीं रखा मतलब ये केस अब तक सॉल्व नहीं हुआ है तो फिर ये बताए उस साइको आरजी को अब तक कोट में पेश क्यों नहीं किया गया आप ऐसा क्यों सोच रही हो कि आरजी साइको है जो अपनी बहन से जान से जादा प्यार करे पर दुश्मनों पर जानवरों की तरह तूट पड़े उसे क्या कहेंगे साइको ही बोलेंगे न जिसने अक्षरा का नाम अपने हाथ पर लिख दिया था उसका हाथ उसने जला दिया था सो सो दाट साइको हाथ नो राइट तो लिव इन दिस सोसाइटी रामायन को एक ही तरीके से देखा जाता है और उसमें भगवान भी है और राक्षस भी एक तरफ इस केस से संबंधित गवाह हॉस्पिटल में जिंदगी और मौत से जूज रहा है और दूसरी तरफ पोस्टम रिपोर्ट और फॉरंसिक लैब रिपोर्ट नहीं आई है यह सारे रिपोर्ट आने के बाद आर जी साइको है या नहीं यह कोट डिसाइट करेगी सर रिपोर्टर जैसा बोल रही है आर जी ने जो किया वो गलत किया ना सर तो फिर हम इस केस को डिले क्यों कर रहे हैं सर एक बात बता सर राम ने सुरुप नखा कि नाग काट कर भेजा वो गलत था या सही था लड़के थी सर गलत था ही पर राम ने ऐसा क्यों किया या जाने बिना रावन सीता को उठा कर ले गया वो गलत था या सही था गलत था सर फिर रावन के कबजे में जो सीता थी उस पर रावन की परछाई भी नहीं पड़ी फिर भी राम ने रावन को मारा ये सही था या गलत था सही नहीं था सर सुर्फ नखा ने रावण को सही बात नहीं बताई सिर्फ ये कहकर कि राम ने मेरी नाक काट दी उसने रावण को भड़काया ये सही है या गलत गलत है सर ये तो बहुत बढ़ा अद्याय है लोग कितनी किताबे पढ़ते हैं लेकिन छोटी सी बात को नहीं समझते हैं सर अच्छाई और बुराई हर इंसान के अंदर होती है हालात की वज़े से इंसान जो निर्ने लेता है उसी के आधार पर इंसान सही या गलत होता है लड़की जब 16 वरस की हो जाए उसे तीन साल के अंदर जवान लड़की को ये सोचकर घरवाले उसके लड़का डूना अपने करताबे समझते हैं अगर माबाप लड़की के शादी के बारे में लापरवाई करें तो उसके दोशी लड़की से ज़्यादा उसके माबाप होते हैं एक परिवार में ऐसा ही हुआ अगर एक बार जवान लड़की घर की देलिस पार कर दे तो सब कुछ बरबाद हो जाता है इसलिए लड़की के जवान होते ही उसके लिए अच्छा रिष्टा दे कर उसकी शादी कर देनी चाहिए ऐसा हर माबाप को करना चाहिए यही इसका एक उपाय है अपने वेद और काल को छोड़ कर इंसान बहुत दूर निकल गया है तुम बहुत पीछे जाके सोच रहे हो बेटा लड़की जब 16 वरस की हो जाए उससे तीन साल के अंदर जवान लड़की को ये सोचकर घरवाले उसके लिए लड़का डूना अपने करता पे समझते हैं माब आपको समय रहते हैं लड़की के शादी कर देनी चाहिए वेद और काल उम्र ये सब कुछ धर्म के दोर से बढ़ाएवा जब उम्र हो जाती है तो सभी चार बाते करते हैं लिकिन सिम्मेदारी हमारी है आजादी बहुत देदी अब रिष्टा देखते हैं मैं करता हूँ कुछ अब जीओंगी और मरूंगी तो सिर्फ तुम्हारे साथ अरे बाप रहे हैं ओ और कहां है हाँ हाँ सुर्णी मन्जू मन्जू हाँ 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 हेई सुजीद को देदो एई सुजीद को देदे सुजीद क्या है सुरी सुरी किसलिये फूचरा है सुरी किसलिये पूचरा है सुरी किसलिये कल न शुचीद को प्रपोस किया था मैंने कुछ जादा ही कर दिया सच में, डायरेक्ट लिप लोग सुझी? तुम्ही आक्षरा ने तुमके प्रपोस किया थाना और डायरेक्ट लिप लोग और उख तुम रोगो, मैं दायरेक्ट हा अक्षरा यह अक्षरा मेरी बाप सुरो सब्सक्षरी जाली कि सौरी बोलने के लिए तो चिट भेजा था कहां पर क्या बोलना चाहिए समझ में नहीं आता तुम्हें पागल हो गई हो क्या अरे ऐसे ही मजाक किया ना क्या मजाक हमेशा मजाक ही सूचता है तुम्हें शे देखो हमारे चाहे कितने भी जन्म हो जाये हमारा प्यार एक नही कर दो देखो तुमारी वज़े से मेरी चूडिया तूड़ गई है अब तुम ही खरीद कर दोगे वरना मैं घर नहीं जाओंगी ठीक है चूडिया खरीद दूँगा पर दुबारा पीछा मत करना मेरा वरना दाथ तोड़ दूगा चला बठाओ सपने दिखना बंद करो और दोबारा ऐसा मत करना ठीक है ओके पाई मैं आटो में बैठों तब तक तुम यहीं पर रहना ओके अरे जाओ ना बाई अठीक है बाई जाओ बाई बाई यहां पर कैसे कुछ दुन का ना अटो ना दॉन कित Civ है अग्यू सब नहीं कि मैं रोज देक रहे ही ओध आपके अंदर का सुछ नltry आप पास होते हैं तो मुझे बहुत डर लगता है पोई स्मार्ट अब रिपोर्ट आगई है से सुझीद के बारे में और जानकारी चाहिए उसके सारे दोस्तों को बुलाओ झालोके सारे रिपोर्ट आगई है तुम सब को पता है अच्छी तरह पता है कि वहाँ क्या हुआ था वहाँ जो कुछ भी वा वो अचानक नहीं हुआ पक्का प्लान करके हुआ तुम्हारे दोस्त और उस लड़की से संबन्दित हर जानकारी मुझे चाहिए हमें मारिया मत सर, वी अर जस फ्रेंड्स इससे ज़्यादा हमें कुछ भी पता नहीं है तुम्हें नहीं पता, सच में नहीं पता मैं कुछ बताना चाहता हूँ सर, शैद आपके काम आ जाए हम बोलो सुजीत अक्षरा को पसंद नहीं करता था लेकिन अक्षरा सुजीत के पीशे पड़ी रहती थी और इसी घलत फैमी में आरजी ने सुजीत पर अटेक करवाया चल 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 पिला पिला दे पिला दे चल बाई चल अपना काम दो हो गया आजा सही का चल पिले बढ़िया से अरे आरजी का आजमी आया चल देखते हैं क्या बात है आजा चल की जटे चल अब हो गया बोलपिला के नाव में छोड़ दिया भाई अभी तक मचलियों का आर बन गया होगा अरे यह नाव तो वापस आगई कि अभी तो नाव उदर छोड़के आये थे फिर यह अपने आव वापस करसी आ गए आप अब है नाम कोई नहीं है यह क्या एप उधर जाकर देख और तुए दर देख आज आज़ा अगर वह नहीं मरेगा तो हम सब मर जाएंगे फूढ उसे किरें कि अवग सिर्ए पार टे हाए रहा हुगि कि आ रहा हुग हुग हाओ मा ओा पर बाया हुग हुग है हु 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 あの हु हु ह 아까 अ हु ह किma कर और नह दो हुआा हुआ कुछ जई उस वक्त सुजीत को मैंने ही बचाया और मैंने ही होस्पिटल में एल्मिट कराया था सर सुजीत के बारे में सोचकर अक्षरा टेंशन में आ गई थी वो होस्पिटल में मैंने ही उसे बताया अक्षरा किसे डूढ रही हूं तुम सुजीत को क्या वह एक हफ्ते से होस्पिटल में है क्या तुम उसे ना ढूड़ो तो ही उसके लिए अच्छा होगा कम से कम जिन्दा तो रहेगा कि सूजित होस्पिटल नहीं यह सुनकर अक्षरा को बहुत दुख हुआ सर यह सब कुछ उसके भाई ने करवाया है यह वो समझ गई थी क्या बात है लक्षमी चिप्स खा रही हो हाँ अंटी ऐसे कुछ भी मत खाया करो हम हम ड्राइब फ्रूट को रात में भीगो कर सुबव से खाया करो बच्चा सुन्दर होगा ए लक्षमी तुम सस्रॉल क्यों नहीं जा रही हो यहां पर आए हुए बहुत दिन हो गए लड़की का पहला बच्चा माईके में होना चाहिए यह कहीं भी रहे तुमें क्या अरे मा पहले बच्चे के समय आप कहां पर थी और कहां रहती मैं अपन अपनी बेटी को जानबूच कर भूला रही है अब अरे सब मर गए सोच कर चली गई थी ना अगर हम सला मशुरा देंगे तो वो सुनेगी क्या हमारी बात सब कुछ छोड़ कर गई है न पापा ए क्या है जो मन में आया बोले जा रहा है तू दीदी ने कौन सा गुनाह कर दिया मा बच इससे प्यार किया उससे शादी की इस बासे तो खुश होना चाहिए और अगर वो दुखी है तो हमें भी उसके दुख में साथ होना चाहिए मा मैं सिर्फ सच बोल रहा हूँ मा वो खुश है इस बात का दुख नहीं है हमें उसके खुशी के लिए हमने क्या खोया है तुम्हें पता है क्या उसको जनम देने के लिए तेरी मा मौत तक से लड़ गई थी मा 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 सब बच्चा घूम गया है बहुत क्रिटिकल कंडिशन है ऑपरेशन करना होगा मुझे चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने बच्चे को जनम दूंगी उसके जनम लेते ही है खुशी के मारे एक दम से पागल हो गई थी बीस सालों तक इसी घर में पनी बढ़ी वो हर जगह उसी की यादे चुपी हुई है सारे रिष्टे नाते तोड़ कर चली गई उसे जरा भी तकलीफ नहीं हुई यहां तक अपने मा की गर्ब का ऐसान तक नहीं माना उसने आसपास के लोग रिष्टेदार हमारी परवरिश पर आज भी उंगली उठा रहे हैं हम किस दर्द से गुजर रहे हैं हमें ही पता है सब कुछ भूल जाएंगे लेकिन इस बात का दुख हमेशा रहेगा कि हम उसका कन्य अदाद नहीं कर पाएं जब तक जिन्दा रहेंगे दर्द बना रहेगा कैसे भूलेंगे हम जितना दर्द आपको है पापा उससे कहीं ज़्यादा दर्द हमारी दीडी को है आप उससे प्यार से बात करेंगे इस बात का वो इंतिजार कर रही है सजा देने वाले से बड़ा माफ करने वाला हुदा ही आपने ही सिखाया था और मुझे यकीन है कि आप बड़े दिल वाले हैं पापा बेटा यह रिष्टा बहुत अच्छा है हमारी किसमत खुलने का समय आ गया ठीक है पापा नमस्ते जी नमस्ते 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 बैठे लड़के का अमेरिका में MS हो गया है कुछ दिनों पहले जॉब भी मिल गई लड़के की परवरिश बहुत शिद्धत से की है आपकी बेहन को हमारे कोई तकलिफ नहीं होगी लड़की बहुत अच्छी है ना अहां पापा अरे देख वोई है मा उसे तयार करके लिया ठीक गड़की का तयार क्या हो ना हमने उससे देख लिया है आगे के बाद हम लोग कर लेंगे ठीक है ना बेटा ठीक है मा सब रस्मों रिवास से हो तो सबको इस बात में खुशी ह होती है मैं ये शादी नहीं करूँगी चुपकर क्या बूले जा रहे है तो पापा लड़की को तो ये रिष्टा पसंद ही नहीं है एक बात पुछूँ है जी सर आपने अपने बेटे को ये क्यों नहीं सिखाया कि शादी का फैस्ता बड़े करते हैं मेरे बेटे को ये सब अच्छी तरे पता है लेकिन किसी और को आप फिकर मत कीजिए शादी के तयारी कीजिए सुजीत का नाम मेरे दिल पर लिखा है सुजीत को आप मुझसे दूर नहीं कर सकते अब वो मेरे साथ हमेशा रहेगा अब क्या करेंगे आप बेटा ये आपका पारिवारिक मामला है आपस पें बात कर ले माफ करना बेटा गर का बेटा अगर नहीं माने तो कुछ नहीं जाता लेकिन अगर लड़की नहीं माने तो हर किसी से ताने सुनने पड़ते हैं सिर्फ रिष्टे की बात होती तो कोई बात नहीं थी, लेकिन अब बात दिल पर नाम लिखने तक आ गई है, अब इसके आगे हम क्या कह सकते हैं, आप भी देखिए कि गाउं में ये बात पहले ना बस, अब आप संसकारों की बाते मत कीजिए, हम निकलते हैं, बश्पन में मुझे जो भी पसंद होता था, सबसे पहले आपको पता चलता था, तो फिर मेरे प्यार के बारे में कैसे नहीं पता चला, हाँ, आप चाहे कितने भी लड़के ले आए, मैं शादी तो उसी से करूंगी, मैं जीऊंगी और मरूंगी, तो सुजीत के साथ, और जाकर मर जाओ, रागाओ, मेरी बेहन किसी के साथ भाग जाए, इससे बेहतर है, कि वो जाकर कहीं मर जाए, मैं परदाश्ट कर लूंगा, अक्षणा, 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 ने जहर पे लिया, ये बात हम लोगों ने उसे पता ही थी, अरे सुजित यहां क्या कर रहा है अरे तुमसी बोल रहा हूं अक्षरा ने जहर पी लिए हॉस्पिटल में है उसकी जान खत्रे में है श्च मुझे मालूम था कि यह सब होगा प्यार को निभाना असान नहीं है इसका कोई फ्यूचर नहीं है अक्षरा से बात करेंगे तब ही यह प्रॉब्लम सॉल्व होगी सुजीत ने अपनी दीदी की गुद बढ़ाई के लिए अपने माब को मना लिया था सर। गुद बढ़ाई के बाद सुजीत ने अक्षरा से मिलने का फैंस लगिया था संदल लगिया ना हमाई है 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 बेटी क्या हो बेटी तुम्हें दर्द सुरू हो गया क्या जल्दी आये इससे दर्द हो रहा है मैं समालती हूँ आप जल्दी से होस्पिटल में फोन कीजिए माँ इसके बाद सुजीत अक्ष्रा से मिलने गया आगे क्या हुआ वो मुझे पता नहीं सर्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् अलो बुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् नहीं होने की वज़ा से केस को अगले शुक्रवार तक स्थागित किया जाता है तब तक मुल्जिम आर जी को रिमांड में भेजने के लिए पोलिश डिपार्टमेंट को यह आदेश जारी किया जाता है कि अरू हॐ हुआ हुआ है हुआ क्रिश्ट कंसरे ना करें चिस्टर इद आहें जाएन सर आर जी क्या आपने को होश आगया है सर होश में आगया है गाड़ी स्ठाट करो गुनाह आर जी साब आपकी बेल मंजूर हो गई है मुबारक हो उस दिन वहाँ पर जो भी हुआ उसके बारे में लोग अलग अलग बाते कर रहे हैं लेकिन मुझे लगता है कि वहाँ क्या हुआ था सिर्फ तुम जानते हो और वहाँ क्या हुआ था यही जानने के लिए मैंने तुम्हे बचाया है आखिर उस दिन क्या हुआ था उस दिन क्या वा भाई अच्छानाता थे मतया से मिलना होगा भाई आप दोनों में 36 का अकड़ा है और अकेले उससे मिलने जाना ठेक नहीं होगा उसकी वज़ा से हमारे खांदान पे दाग नहीं लगे और उसकी शादी मही कराऊंगा बच्पन से कितने सपने देखे हैं कि मैं उसे अपने हाथों से विदा करूँगा वो तो मैं करूँगा ही मतया तुमसे कभी मिलूँगा मैंने सोचा भी नहीं था मेरी एक बहन है और मेरी बहन मेरी जान है उसकी खुशी के लिए मैं कुछ भी करने के लिए एक बार भी नहीं सोचता और मेरी बहन ने भी मेरी खीची लक्षमन रेखा को कभी भी पार नहीं किया अब वो एक लड़के से प्यार करती है और अब मेरे खिलाफ ही बोलती है वो उसके लिए पागल होती जा रही है उसको तुम डराओ मारो मैं नहीं जानता मुझे मेरी बहन चाहिए बस मुझे उसके जिन्दगी चाहिए बस जो बोलोगे दूँगा जो मागोगे दूँगा बस मेरी इतनी मदद कर दो मैं तेरा दुख समझ गया आर जी मेरा दंदा है समुद्र की मचलियों को पकड़ना और इनसानों का कतल करना मैं पैसों के लिए किसी को भी मार सकता हूँ तो जिन्दा मत कर ये बात ने सुजीद को बता कर उसे बजाने की सोच रहा था मैंने उसको फॉलो भी किया था और उसी समय अक्षरा सुजीद से मिलने के लिए बहां आई सुजीद सुजीद ये सब मेरी वज़े से हुआ है मैंने कभी नहीं सोचा था कि भाईया ऐसा कुछ कर बैठेंगे इतने वाइलेंट हो जाएंगे बचपन से लेकर आज तक उन्होंने मुझे हमेशा बैस्ट दिया है फिर चाहे मुझे बालों के लिए हैर पेंट चाहिए हो या पैरों के लिए नेल पॉलिश ही क्यों ना चाहिए हो सब कुछ उन्होंने मुझे लाकर दिया मेरी पसंद या फिर मेरी ना पसंद बेना कहीं ही वो हमेशा समझ चाते थे लेकिन मेरे मन में तुम हो ये जानने के बाद भी पता नहीं क्यों वो मुझे तुम से दूर करना चाहते हैं इसलिए मैं भाईया को बस बताना चाहती थी कि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकती इसके बाद क्या होगा पता नहीं लेकिन मैंने फैस्ता ले लिया है इसलिए तुम्हारे पास आ गई हूँ अक्षरा तुम अपने नाम की तरह बहुत जादा खुबसूरत हो जब तुम्हें पहली बार मैंने देखा मैं तुम्हारे प्यार में बढ़ गया था लेकिन प्यार को निभाना आसान नहीं है उसका फ्यूचर नहीं है इस सूरज के अंदर नाम बहुत आग होती उसके करीब जाकर ही पता चलता है प्यार भी वैसा ही होता है प्यार की दुश्मन बन जाती है और फिर प्यार करने वालों के पास सिर्फ एक ही रास्ता बचता है या तो भाग जाओ या तो जान दे दो और यही प्यार की असलियत मैंने कभी तुम्हें बताया नहीं मेरी भी एक बड़ी दीदी है जो किसी लड़के से बेपना प्यार करती थी पर हमारी फैमिली ने उसे सपोर्ट नहीं किया अगर मैंने उसे सपोर्ट किया होता तो वो आज हमारे साथ होती हमारा परिवार भी एक हैपी परिवार होता इस अब जानने के बाद मैं आखिर वो गलती कैसे दोह रहा हूँ, तुम्ही बताओ ना। तुम्हें ये बात पता है, हमारे माबाप को खुशी कब मिलती है, जब हमारे माबाप हमारी शादी करवा कर, हमें आशिरवाद देते हैं, तब मिलती है। प्यार करने से रिष्टे बनने चाहिए, ना कि रिष्टे मिटने चाहिए। एक पिताब बड़े प्यार से अपनी बच्ची की सारी जिम्मेदारियों को पूरी करता है, और फिर वो उसी बच्ची से दूर होका कैसे खुश रहेगा, ये तो हो ही नहीं सकता। तुम्हारा परिवार भी तुम्हें अच्छी जिन्दगी देना चाहता है। तुम्हारी आखों में खुशी देखना चाहता है। लोग भाई को तो भगवान मानते हैं, भाई को दुश्मन मत मानो। जो इंसान तुम्हें मार देना चाहता है उसे ही तुम भगवान कह रहे हो लेकिन असल में वो भगवान नहीं है तुम हो मैंने तुमसे प्यार किया है तुमसे शादी करनी है तुम्हारे साथ चीना है बच्चे पैदा करने है आई शायद मेरे और तुम्हारे प्यार में स्वार्थ है है कि तुम जो कह रहे हो शायद प्यार का मतलब तो साथ रहना होता है ना शाहरो मुझे तुमसे प्यार नहीं करना चाहिए पूजा करनी चाहिए इचुम्य इक आई मदतमारी पूजा करूँगी प्यार का मतलब यह नहीं Sundays लड़की अपने बसंद के लड़के से शादि कर पाए मैं चलती हूँ, जा रही हूँ मेरा भाई जिससे कहेगा मैं उससे शादी कर लूँगी सुजीत बाई अक्षरा अक्षरा और फिर अक्षरा से विंती की सुजीत ने तुम्हारे भाई ने जो कहा है वो करो कैसे भी जगड़े खत्म हो जाएं इसलिए मैंने सब कुछ फोन से शूट किया और आरजी को भेजा सुजीत को उसने वलत समझा ये उसकी समझ में आ गया और इतने में ही तू यहां पर क्यों आया तू जल्दी से यहां से भाग्चा आरजी ने अपने आपनी को बेजा तुझे मारने के लिए कर दो यहां से शकते कर दो आरजी को लिए कि हुँ यहां झाली राँ ऑ़ ऑ़ चट अ़र शची ऑ़र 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 जो ऑ़र शची मजश तो आ़ सूजी सूजी चोड़ो लीज चोड़ो हाई बेन को उठाकर बोलो ले जा रहे सूजी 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 काटके बाग रही है सूजी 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 सुडी turbines मैं बासुट अच्षी को छूर दो वाल प्लीज यार शही honest imming Maya अच्षू खचिनाThat खचिना जार खच्छत एक्ष॥ू जार शचत बॉज़ जजए ऋजएू खचिना अञ़ सूराध अजास पह कर दाल 9 डिस जा चाल झाल कर दो लोट! लोट! हा लगाँ… कुम 유 deliver! कुम बाले लो私 दोए! झालॲ कोरिषी से जहार इस love कि करना हुआ से लग कर्क, का समुगी तूस्टत्षी फ्रुस्टत्थ खूँब ख्ढाओब फड़ाए जास। खूआ यख कंटिस पाइड़ा草 खाओब खाओव पस्टर बाँ उनन लिखिस, च्थाशी टूओ सतत्स। को तो ख्मिक, प्मिक खख़िस टेनボ Bentन ख्मिक हम उनना से हैं १ १ १ १ १ १ १ १ है लोग है यह यह वह यह किया हो अ हराई यह थो यह दो यह घुल देखंग नुद्हा पुंद नंगरिए नंदिद्ध कंट मेरी पेंट कंट मैरी पेंट का व्हों पूसे पढ़कर समुद के किनारे ले गया अब तो बहुत खुश होगे ना तुम्हारे बदले की याग ने तुम्हारी बेहन को खत्म कर दिया क्या हासिल हुआ तुम्हें मुझे मारना था तो मुझे मार लेते इस सब से क्या मिला तुम्हें मैंने पहले ही कहा था तुमसे चाहे तुम कन्विंस हो या ना हो मैं कन्विंस हूँ या ना हूँ तुम चाहकर ब्यक्ष्रा को मुझसे अलग नहीं कर पाओगे पाओगे क्लोस प्रेप्स प्ली क्लोस थैंक्स, ओके इस पूरे कॉलिज में सिफ तुम ही एक जीजाची हो और इस पूरे कॉलिज में सिफ मैं ही एक दीदी हूँ तो रिष्टा हो गया नो अब जीऊंगी और मरूंगी से तुम्हारे साथ अब जीजाची और बजस विए एक जीजाची और प्रेपाँ प्रवाय आए है अजय तो कि अजय दिन मुतिया को मार देता लेकिन आरजी ने अपने उपर केस क्यों लिया वो मुदया का इरिया था दिवाली के आने में कुछ ही महीने बचे थे आरजी जाकर मुदया से मिला तभी यह सारा प्लान बदल गया इसलिए आरजी यहाँ जेल में रहा भाई को सजा हो गई ये सोचकर मुतया आराम से बाहर घूम रहा था आर जी मौके की तलाश में था वो सच में उसे नहीं चुड़ेगा ये वो दो मारी साव पंहत्त आराम से तलाश में रहारी साव का। झाल दो खुश हो अब खुश हो ना जब पैदा किया तो नाम हिज्जत सब कुछ था मेरे पास क्यों छिन लिया मुझसे सब पैदा होते ही मुझे क्यों नहीं मारदीया तुम नहीं well यूत पेएड़ी को सिंधिगी भर best टुगा बैस्ट दूगा बोलता रहा उनाजी ने कहा तुस से हैंने उसे खाटन कर दिया कंसी खुशी में दीयों से को सी खुशी दीया कौन सी कौन सी कौन सी हुआ है हुआ है हाहाण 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 प्रुट प्रुट करें प्रुट कहते हैं इंसाम जानवर बन रहा है पर सचाई ये है कि जानवर को धोखा द्वेश एहंकार स्वार्थ जैसी चीजों के बारे में पता ही नहीं कोई भी जानवर अगर शिकार करता है तो सिर्फ अपने पेट के लिए और पेट भर जाता है तो वह चला जाता है शिकार को वह अपने साथ लेकर नहीं जाता है लेकिन जब इंसान के अंदर जानवर पैदा होता है तो वह सोचता है उसे ये चाहिए वह चाहिए इसी मूर्खता के साथ बिना सोचे वह फैसला लेता है और फिर ना जाने कितनी सोचना होगा और उसे सही निर्ने लेना होगा